एक डाक्टर जल्दी जल्दी अस्पताल में एक आवस्यक आपरेशन के लिए आता है उसने अपने कपड़े बदले और तुरंत आपरेशन ब्लाक में चला गया उसने देखा कि लड़के की पिता हाल में चक्कर लगा रहा है डक्टर को देखते हैं लड़के की पिता भड़ा को हूटे और डक्टर से बोले कि आपको आने में इतनी देर क्यों लगी क्या आप जानते नहीं हो कि मेरे बेटे की जान खत्रे में है आपको आपकी जिम्मेदारी का एहसास है या नहीं डक्टर ने मुश्कराया और बोला मा लड़के की पिता कहते हैं कि मैं सांथ हो जाओं अगर ये तुम्हारा खुद का बेटा होता तो क्या तुम सांथ हो जाते अगर तुम्हारा बेटा अभी मर जाये तो क्या करोगे लड़के की पिता ने चिला कर पूछा डाक्टर फिर मुश्कुराये और बोले कि मैं वही खा हुआ है हम मिट्टी से आते हैं और मिट्टी को लोट जाते हैं आप जाए और अपने बेटे के लिए प्रार्थना कीजिए भागवान की कृपा से हम अपनी तरफ से सबसे अच्छा करने की कोशिस करेंगे इसके बाद उस लड़के का पिता बड़ बड़ाया और बोले की बहुत आसान होता है सलाह देना जब खुद का कोई लेना देना नहीं होता है तो कुछ घंटों के अपरेशन के बाद डाक्टर खुश हुआ और आपरेशन थेटर से बाहर निकला और बोले की सुक्र है आपका बेटा बच गया और बिना पिता के कुछ कहने का इंतिजार कि डाक्टर वहां से बाहर चले गए अगर आपके कुछ सवाल पूछने हैं तो नर्स से पूछ लेजिएगा नर्स को वहां आते देख पिता ने नर्स से पूछा कि ये इतना घमंडी क्यों है कि ये कुछ देर के लिए रुक नहीं सकता था क्योंकि मैं इनसे अपने बेटे का हा पात में निधन हो गया और वो उसे दफनाने गए हुए थे जब हमने उन्हें आपके बेटे के अपरेशन के बारे में उन्हें बुलाया भेजा तब वो आपके बेटे का अपरेशन करने के लिए वहां से निकल आए दोस्तों इस कहानी से हमया सीखने को मिलता है कि हर परिस को हमें जल्दबाजे में किसी काम के बारे में कोई निड़े नहीं लेना चाहिए हमें सांति पूर्वक से किसी भी परिस्तिती में कोई भी समस्या हो हमें उस समस्या का समाधान सोच विचार कर सांति पूर्वक लेना चाहिए उसके बारे में जो भी निड़े हो उसको सांत पूर्वक लेना चाहिए